नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए रंगों के नाम एवं उनकी जानकारी लेके आए हैं। दोस्तों, आज हम जानेंगे कि विभिन्न रंगों को किस किस नाम से जाना जाता है अंग्रेजी में। दोस्तों, ये वीडियो बढ़िया होने वाला है क्योंकि आप अगर इंग्लिश की प्रिपरेशन कर रहे हो और इंग्लिश याद करने की कोशिश कर रहे हो, इंग्लिश सीखने की कोशिश कर रहे हो, तो आपके लिए ये वीडियो best होने वाला है। इसलिए आप इस वीडियो को ज़रूर देखें और दोस्तों पेन को भी ले लीजिए ताकि आप इन रंगों को वहाँ पर लिख सके और फिर बाद में उनको याद करने की भी कोशिश करें। तो चलो शुरू करते हैं colours name in Hindi and English के बारे में। तो चलो शुरू करते हैं दोस्तों। आज का पहला है गुलाबी। तो दोस्तों गुलाबी रंग आपको चित्र दिख रहा होगा कि गुलाबी रंग को किस नाम से जाना जाता है अंग्रेजी में। यहाँ पर गुलाबी रंग को पिंक कलर के नाम से जाना जाता है। तो इस लिख लीजिए कि पिंक नाम से जाना जाता है गुलाबी रंग को। अगला देख लेते हैं ब्लैक। ब्लैक मानी काला होता है। ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है कि काले कलर को किस नाम से जाना जाता है, यानी कि ब्लैक कलर, ब्लैक नाम से जाना जाता है। अगला देखते हैं वाइट। वाइट मानी सफ़ेद। सफ़ेद कलर को वाइट के नाम से जाना जाता है। तो आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि सफ़ेद कलर को किस नाम से जाना जाता है, तो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो ये है वाइट, यानी कि सफ़ेद को वाइट कलर के नाम से जाना जाता है। अगला है नीला। तो दोस्तों नीले कलर को ब्लू, ब्लू मानी नीला कलर के नाम से जाना जाता है। आपके लिए इम्पोर्टेंट है तो इनको याद कर लीजिए और लिख लीजिए। तो ब्लू मानी नीला। येलो, येलो मानी पीला। पीले कलर को दोस्तों किस नाम से जाना जाता है? येलो। येलो मानी पीला। आपको चित्र में दिख रहा होगा कि येलो कलर कैसा होता है, जो आपको याद करने में भी दिक्कत है नहीं आने वाली है कि कौन सा कलर कैसा दिखता है। ग्रीन, ग्रीन मानी हरा। ये हरे कलर का है, आप देख सकते हो कि हरा कलर कैसा होता है। तो इसको नाम इंग्लिश में ग्रीन के नाम से जाना जाता है हरे कलर को। अगला है बादामी, यानी कि ब्राउन मानी भूरा। बादामी भूरा को ब्राउन के नाम से जाना जाता है। आप देख सकते हो कि ब्राउन कलर कैसे दिखाई देता है चित्र के माध्यम से, ब्राउन के नाम से जाना जाता है यहाँ पर बादामी कलर को। अगला है नारंगी। तो दोस्तों नारंगी को किस नाम से जाना जाता है? ऑरेंज। नारंगी को यहाँ पर हमने इंग्लिश में भी दे रखा है कि नारंगी कैसा लिखा जाता है और इसको ऑरेंज नाम से जाना जाता है। इंग्लिश में ऑरेंज कहते हैं बादाम नारंगी कलर को।
अगला देखते हैं आसमानी कलर। तो आसमानी आप कह देते हो कि आसमानी कलर दीजिए, तो आसमानी कलर में हम स्काई ब्लू कह सकते हैं कि स्काई ब्लू कलर दीजिए हमें, स्काई कलर यानी स्काई ब्लू यानी कि आसमानी नीला। अगला देखते हैं स्लेटी। स्लेटी कलर होता है दोस्तों, स्लेटी कलर, स्लेटी कलर होता है ग्रे, ग्रे माने स्लेटी कलर। तो आपके लिए इम्पोर्टेंट है कि स्लेटी कलर को किस नाम से जाना जाता है, यहाँ पर ग्रे कलर, ग्रे नाम से जाना जाता है इंग्लिश में। अगला देखते हैं लाल। लाल को रेड कलर से नाम से जाना जाता है, जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। आप सब जानते होंगे कि लाल कलर को रेड के नाम से जाना जाता है। बैंगनी यानी बैंगनी, बैंगनी कलर को किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? जैसे बैंगन का कलर होता है वो बैंगनी किस नाम से जाना जाता है? ये जाना जाता है पर्पल वॉयलेट, पर्पल वॉयलेट के नाम से जाना जाता है बैंगनी कलर को। अगला है गहरा नीला। तो दोस्तों गहरा नीले को किस नाम से जाना जाता है? आपके लिए इम्पोर्टेंट है कि ज़्यादा गहरा नीला किस नाम से जाना जाता है। यहाँ पर थोड़ा कम गहरा नीले को स्काई ब्लू के नाम से जाना जाता है, आसमानी कलर, और गहरे नीले को नवी ब्लू, नवी ब्लू नाम से जाना जाता है, जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, लिख लीजिए और याद भी कर लीजिए। अगला है सुनहरा। सुनहरा को किस नाम से जाना जाता है? यानी कि सोना को किस नाम से जाना जाता है? गोल्डन, गोल्डन कलर के नाम से जाना जाता है। इम्पोर्टेंट है, लिख लीजिए, गोल्डन कलर के नाम से जाना जाता है सुनहरा को। अगला है चांदी। जो चांदी तो आप सब जानते हो कि चांदी को इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो दोस्तों चांदी को इंग्लिश में सिल्वर के नाम से जाना जाता है। इम्पोर्टेंट है आपके लिए, लिख लीजिए, चांदी को सिल्वर, सिल्वर कलर के नाम से जाना जाता है। अगला देखते हैं चमकीला। चमकीले को किस नाम से जाना जाता है? ये चमकीला कलर आपको डायग्राम में दिख रहा होगा कि चमकीला कलर किस नाम से जाना जाता है। तो यह है ब्राइट, ब्राइट मानी चमकीला, चमकीला कलर को ब्राइट के नाम से जाना जाता है। इम्पोर्टेंट है, लिख लीजिए। अगला है मैरून। मैरून कलर को किस नाम से जाना जाता है? बोरोनिस क्रिसन, क्रिम्सन नाम से जाना जाता है यहाँ पर मैरून कलर को। आपके लिए इम्पोर्टेंट है, लिख लीजिए कि मैरून कलर को किस नाम से जाना जाता है? बेरोनिस क्रिम्सन के नाम से जाना जाता है। अगला है खाकी। खाकी को खाकी नाम से जाना जाता है, जो हमारे पुलिस ऑफिसर पहनते हैं खाकी कलर, उसके नाम से जाना जाता है खाकी को खाकी।
अगला देखते हैं कथाई। तो दोस्तों कथाई को भी कथाई कलर के नाम से जाना जाता है। कथाई कलर आपको दिख रहा होगा, कथाई कलर होता कैसा है। तो दोस्तों ये थे कुछ महत्वपूर्ण colours name in Hindi and English, आपके लिए इम्पोर्टेंट है, लिख लीजिए, इनको याद करने की कोशिश करें, क्योंकि यहाँ पर इनको भी इंग्लिश सीख सीख सकते हैं इनके माध्यम से कलर्स का नाम लेकर। दोस्तों वीडियो बढ़िया लगा तो आप इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे। Thank you. जय हिंद, जय भारत।